तो आज हमारा टॉपिक है जमेर्टिक मीन और हम कवर करेंगे 9.3 के जो क्वेश्चन हमारे रहेंगे हमने 16 क्वेश्चन कर लिए हैं और आज हम 16 के आगे क्वेश्चन स्वार्व करेंगे ठीक है तो यहां मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर रहा हूं तो क्या मुझे स्क्रीन देख पा रहे हैं वाइट किलर गई यह सर ओके तो हम जैसे बात कर रहे था मैं कि हम बात करेंगे जीम तो वट इस जीम जीम मीन जीओमेट्रिक में तो वट इस जीम मैं तो जीम जीम मैं मैं देखिए हमारे पास कोई दो नंबर है इस पॉस्किरों हमारे पास तू दो नंबर है एड वी तो हमनेher इन दोनों नंबर का जीम जीम मेंट्रिक इस इक्विल टू इन दोनों नंबर को आप मैंटिप्लाई करेंगे और उनका स्केर रूट देंगी यह दो जो नंबर है यह और भी उनका जो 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 मैंटिक में है और दूसरी हमारे पास ज्या प्रोप्रट्टी है अगर इस नंबर पर हमतिन दो नंबर के बीच में रहा तो अब यह हमारे पास तीन नंबर आगे अब यह जो तीन नंबर है दे आर इन जीपी है क्लीर है यह सर हां तो मालनों जैसे मेरे पास एक नंबर है टू एंड शिक्स तो मैं इन दोरों नंबर का जमेटरी मीन फाइंड करना चाहता हूं तो मुझे लग रहा कोई इंट्रवन किया आप चली तो इन दोनों का जो जमेटरी मीन है वो क्या बन जाएगा जीएम क्या बन जाएगा 6 तो यह 12 स्केयरूट और अगर हम इसे स्वाल करना चाहें तो मेरे पास क्या रहेगा 2 रूट 3 और आपको पता है कि जीपी में रेशो जो है वो कॉमन होती है अगर हम इसको चक करना चाहें कि यह हमारा जो हमें सीरी डिखी है कि आज यह रोंग है कि राइट है तो हम यहाँ पर रेशो फान करके देख लिते हैं तो रेशो क्याता है जी सेकंड टर्म को आप फर्स्ट टर्म से डिवाइड करते हैं तो आपको इक नंबर मिलेगा तैट इस रेशो अगेर हम एक और रेशो फान कर लिएंड कर लिते हैं यहां से और देखते हैं कि हमारे सेम है या डिफरेंट है यहां पर क्या है 6 6 को आपने डिवाड़ी करना 2 root 3 से तो यहां पर दिखेंगे 2 से 6 कट गया मेरे पास आएगा 3 divided by root 3 अगें जो 3 है उसे हम डिख सकते हैं root 3 multiplied by root 3 and divided by root 3 और आप इसे cancel गा सकते हैं तो root 3 तो आपने देखा कि इनमें जो ratio है वो common है so it means कि यह हमारे पास जो हमने series लिखे थी यह एक GP series है ठीक है this is okay कोई पूशनास में no sir okay तो चले next move करते हैं next question हम कोई ले लेते हैं जैसे question ले रहा हूं है question number 18 है आपकी book में तो question number 18 का है कि आपने sum find करना है हमारे पास एक sequence है eight comma double eight comma triple eight comma four time eight okay so on तो हमने क्या find करना है हमने पार सांद सांद करना है find sum two and terms तो हमने एन टरम्स इसमें जो एन टरम्स हैं इस sequence में उनका सांद करना है अब सांद करने के लिए GP में सांद कारते हैं हमारे पास तो मैं यहाँ पर फार्म मा लिख रहा हूं S n is equal to a, r power n minus 1 divided by r minus 1 और यहां पर r जोड़ा है वो greater than 1 होना चाहिए और second था हमारे पास a 1 minus r power n divided by 1 minus r if r less than 1 तो हमारे पास यह दो तो हमें सबसे पहले यहां पर यहां पर क्या हमें चाहिए a that is first term यहां पर first term है हमारे पास 8 लेकिन यह जो question है जो इस प्रकार्णियों का कि यहां पर हम जैसे यह first term है यह second term यहां से अगर हम जैसे हम पहले करते आ रहे हैं कि हम यह first term देलेंगे फिर उसके बाद इसको divide करके हम क्या find कर लेंगे जैसे जैसे मौनलों मैं ऐसे कर दो यह 8 है तो अगर हम आर्फाइंड करने चाहिए तो हम ही क्या आर्फाइंड करने का मैठल मारे पास क्या है second term को first term से divide करने कितना आ गया 11 आप यहां थार्ड को स्मूप करके देखें एट ट्रिपल एट डवल एट तो आप इसको cancel करेंगे तो आपके पास कुछ ऐसे बन जाएगा एट से करेंगे तो यह ऐसे ठीक है तो हम देखें कि यह हमारे पास वह है वह सेम नहीं आ रहा है तो यह कॉशन इस मैठल से नहीं होगा इस कुशन को हम कैसे करेंगे इसे हमने क्या करना है let s n is equal to इस सारी टर्म्स को हम sn मादलेंगे तो 8 प्लस डवल एट प्लस ट्रिपल एट प्लस 4 टाइम 8 and प्लस सों अप टो एंड टर्म क्योंकि हमने एंड टर्म तक इंका सम्ट कर नहीं है ओके अब इसका मैतल क्या है सबसे पहले आप क्या करेंगे यह जो एड है यह कॉमन लेने कि आप सम्में जब मैं एड कॉमन लेनुगा मिल पसे हैंगा वन डबल वन ट्रिपल वन एंड फोर टाइम वन एंड सोबन अप्टू एंड टम्स नेक्स्ट टेप हमारा क्या होगा कि आपने नाइन से डिवाइड कर देना है और अंदर नाइन से मिल्टिपलाई कर देना तो मैं यहाँ पर फोर टम्स छोड रहा हूं छोड भी सकता हूं ओके तो नाइन से डिवाइड क्यों करेंगे यह हमारे पास मैथट है जो भी को जो भी यहाँ पर आपको कॉमन होगा वह पहले कॉमन निकालेंगे फिर अगला स्टेप होगा कि इसको नाइन से डिवाइड करना है नाइन से मल्टिप्लाई करना है ऐसा हम क्यों कर रहे हैं अब भी आपको पता चल जाएगा यह देखिए एट अपान नाइन और क्या आ 999 जो आप 1000-1 लिख सकते हैं एंड प्लस सो अप्टो एंड तर्फ यहां तो कोई डाउट है आपको नो सर नो अब यहां पर मैं स्प्लिट कर रहा हूँ स्प्लिट देखो धहां से 10 प्लस 100 प्लस 1000 अप्टो एंड तर्फ अब यहां पर माइनिस कोमा ले देता हूं और बैकों डिता हूं वान प्लस वान प्लस वान प्लस वान प्लस वान अप्टो एंड तर्म से अब बात समझाए यह सर अब यहां पर अगर आप ध्यान से देखें जो पहली वाली सीरिज आपकी यह वाली जो हमारी सीरिज बनी है तो आप देखेंगे कि इसमें आपके रेशो सेम आ रही है और यह जीपी बन दी है एट वाई नाइन रेके और यह जीपी है देखो ध्यान से मैं यहां पर आपको जैसे यहां पर कितना है वेटा टैन है और आप अलेशो फान करके देखिए वान हंडर को आप टैन से जोड करेंगे कितना मिलेगा आपको टैन लगा ओके और अगर आप बन थाउजन को हंडर से जोड करेंगे तब भी आपको टैन मिलेगा तो अब यह जो मैंने अंडर लाइन किया है रेड लाइन से यह आपकी सीक्वेंस जो है वो जीपी है इस जीपी और अब क्योंकि हम सामनिकारने यहां पर टैन है तो टैन क्या होता है जो आपके पास कौन सा मैथल आएगा यह वाला तो यहां पर आप फार्मला लिखेंगे तो यह आप रफ कामे साइड में लिख देंगे ठेक है और यहां पर आप फार्मला भी लिख देंगे कि आपने कौन सा फार्मला अपलाई किया ह है और यहां पर द्रैक्त लिखें तो हमारे पास क्या ए ए कितना वी टा टैन की ब्रैक्ट हैार की पावर आंग पार आ SER आपने यहां पर टैनी कर लाहिए उसकी पावर आर आ जेगी माइनत्राइश बैक्त रोज और अपन में 10 minus 1 next minus 1 अब यहाँ पे दिखी यह जो second part है this is your second part second part का क्या sum होगा इसने कहा कि 1 plus 1 plus 1 up to n term जो 1 है वो n term तक add हो रहा है तो 1 को जब n time add करेंगे तो हमारे पास कितना अंसरा देगा n कितना देगा n ठेक है कैसे मैं यहाँ पर सबसे उपर देखी यहाँ पर मौलोब 1 आपने 2 वार add करती है कितना बेटा है 2 आ गया आपको 1 तीन वार add करना है कितना आ गया बेटा 3 आपको 1 5 time add करना है कितना आ जागा बेटा 5 और इसी प्रकार जब आप 1 को end time add करेंगे तो आपको क्या मिल देगा end क्लियर है सभी को किसी को भी doubt है जैसे अनीक को छोड़कर अगर किसी और को doubt है तो वो अपना microphone उनकर करके पूछ सकता है तो यहाँ पर हमारा question जो है वो solve हो जा रहा है ठीक है अब हमारा सिर्फ हमारे पास क्या है अब हमने calculation करने है बाकी हमारा question जो है जो जीपी का जो formula बगरा लगाना था वो हमने लगा लिए है अब just इसको आपने simplify करना तो यहाँ मैं simplify कर रहा हूं यह देखिए 8 upon 9 यहाँ पर दिखिए इसे आप open भी कर सकते हैं और आप ऐसा भी रहने दे सकते हैं तो मैं इसको open कर दाऊ 10 को आप अंदर multiply करें तो 10 की power and plus 1 आ जाएगा और minus 10 आ जाएगा और नीची आपको 9 मिल जाएगा यहाँ पे n upon 1 मिल जाएगा यहाँ तक clear है यह सर्ट ठीक है तो अब मेरे पास स्पीस की कमी है तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं तो मेरे पास क्या आ गया अब इस 8.9 पहले तो हम यह बहला अंदर वाला जो एलसे हम ले रहते हैं बाहर मेरे पास क्या है 8.9 और bracket के अंदर क्या है 10 की पावर n प्लस 1 माइनस 10 and माइनस 9n और स्पीस के नीचे कितना आ गया 9 तो आप क्या करेंगे अब आप इन 9 को बहर ले आए 8 अपॉन 81 और आपके पास क्या 10 की पावर n प्लस 1 माइनस 9n माइनस 10 this is your sum to enter of given sequence ठीक है समय जागे आपको तो आपको इस प्रकार के जब भी question मिलेंगे आपने इसी प्रकार जी question करने है ठीक है तो अब क्यों है हमारे पास 26 आ मेरे पास त्री आर दूसरा नंबर है 81 ठीक है विटंक तो यह मेरे पास दो नंबर हैं और इन नंबर के बीच में हमने दो नंब apprendre घर करने हैं तो नंबर हम ने इसमें इंजरड करने हैं और यह क्वेशन हमने क्बी किया था क attendance होगा कि यह सर हां तो हम क्या करेंगे कि हम ड़्यक कर लेते हैं कि वह जो दो नंबर है लैट ऑप जी वन और जी टू है तू नंबर्स और पीछे मैंने प्रूव करके बताया था आपको कि जो हमारे पास कोई सीक्वेंस है उसके बीच में अगर हम तो नंबर जट करते हैं जिसे जीपी की बात करें तो वो जो सारी जीपी नंबर्स आजएंगे वो किसमें होगे जीपी में तो यहां पर हमने दो नंबर ले लिए जीवन जीटू दो नंबर्स हैं जो इन नंबर्स के बीच में हैं तो फिर हम दिख सेते हैं कि 3, g1, g2, 81 are in जीपी है ओके अगर जैजीपी में है तो हमारे पास यहां पर फर्स्ट ट्रम क्या रहेगी थ्री रहेगी और क्योंकि हम फाइन करना चाहते हैं टर्म्स यह वली कौन सी टर्म है कि जैसे सेकंड टर्म है जीवन और जीटू थर्ड तर्म है हमने यह second और third term find करनी है तो terms find करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए हमें चाहिए यहाँ पर ratio चाहिए और हमें जो given है कि यह जो थरी है जो first term इसको लिए लते हैं और यह जो 81 है यह कौन सी term है fourth term यह first term, second, third, fourth तो a4 is equal to 81 हम लिख सकते हैं और हमने find करना है ratio तो माल लेते हैं कि let जो common ratio है उसे हम r ले लेते हैं तो हमें पता है कि जो a n है n-th term है gp में उसे हम लिख सकते हैं a multiply by r power n minus 1 तो फिर मैं a4 को कैसे लिख सकता हूँ a r power q 3 तो क्या यह जो term है a4 is equal to 81 क्या मैं लिख सकता हूँ a multiply by r power 3 is equal to 81 यह आगया आपके पास यहां पर a कितना अगर 3 और यहां पर देखे r q is equal to 81 और r q is equal to 27 ओके और r q is equal to 3 power 3 और रिखे और और kालम ने भी पीछे में discuss किया था और बने बताया था कि जब दो तर्म्स अगर equal है और उनकी b is equal है तो power से होती है या फिर power same हो तो बे seem तो यहाँ पर देखिए इसकी power भी 3 और second right hand side की भी power 3 तो it means की R किसके कोड़ा देगा 3 के तो हमें R ही चाहिए था क्योंकि A हमारे पास है अब हमने term निकालनी है G1 Now जो G1 है यह कौन सी term है यहाँ पर यह second term है तो second term को हम कैसे लिखते है A2 को हम कैसे लिखते है A2 को AR AR तो यहाँ पर क्या जाएगा AR तो A कितना है 3R कितना है 3 दोनों को मेट लए करतीजिए 9 आगे आपने G2 फाइंड करना है G2 क्या आथा जी AR AR स्केर AR स्केर तो यहाँ पर हमने दो नंबर फाइंड करना है G1 और G2 और आपके पास G1 और G2 आगे That's 9 and 27 ठीक है सभी को समझ आ गया किसी को को प्रावलम है तो बता है नेक्स्ट इकोर क्वेशन लेते हैं इसे यहाँ पर क्वेशन है 22nd question यह भी इंपॉर्टर क्वेशन है Question number 22nd Question number 22nd क्या कहा रहा है आपको given है कि जो प्यत है क्यों ते आर्थ टर्म है GP की वो आपको given है ABC वह प्यत टर्म that is आपको AP given है this is प्यत टर्म AP आप इसे लिखेंगे A और आपको क्यों तर्म दी है that is B और आपको आर्थ टर्म दी है वो C दी है ओके तो यह कहरा है कि प्रूव कर रहा है कि जो A की पावर Q माइनस R multiply by B power R minus P and multiply by C power P minus Q is equal to 1 तो यह आपने प्रूव कर दा है भा समझाओ Yes Sir तो हमें सिर्फ given क्या है हमें given है कि PS term given हमें हमें कि स्क्षरology given है हमें pos term given है हमें RS term given है और यह A तो यह अपने यह प्रूब करना इनका मिल्टिकिकेशन जो है वन के को लाइद अब हम यहां पर लैट करेंगे अब सबस्क्राइब लट करें फरस्ट तरम क्या लेट करेंगे लेकिन अब आप देखें कि इसने पीस टर्म को ए ले रखा है इसलिए हम यहाँ पे अब आप जो फर्स टर्म है पीस टर्म है यह वाली सभी बिच्छे देख रहे हैं एपी तो एपी को हम कैसे ले सते हैं एपी क्या है यह देखिए यह मैंने जो बॉक्स में आया है यह है एनफ टर्म ठीक है और यह क्या है पीस टर्म तो इन दोन में अंतर क्या है कि जहाँ जहाँ आ ने लिखा वहाँ आपने सिंपल क्या लिखना है पी लिखना है तो मैं यहाँ पे जो एपी है उससे लिख सकता हूं कैपिटल ए कैपिटल ए कैपिटल आर और पावर में क्या देगा पी माइनस वन और इस इक्वल टो ए और दिस इस इक्रेशन नमबर वाँ यहां तक किसी को डाउट है तो बताएं इह अप शिमेरली आप ए क्यों ए यह को कैसे लिखेंगे ए आर क्यों माइनस वन और किसके एक को दिया आपको बीके बीके दिस इक्वेशन नुमबर टू और नेस्ट है ए आर और ए आर को आप लिखेंगे ए कैपिटल आर स्मॉल आर माइनस वन इस इक्वेशन नुमबर ट्री ठीक है यहां तब ठीक है अब आंसर को देखें जो आपने अंसर फांड करना उसने कहा कि ए की पावर कितनी चाहिए क्यों माइनस आर बीकी पावर कितनी चाहिए और एक्सराइजियो फरस्ट एक्वेशन है कि ए मल्टिप्लाई आर पावर पी मंदशने किसके एकोला ए तो हमें यहां पर ए की पावर कितनी बनानी है क्यों माइनस आर और बी की तो हम ऐसा क्यों नहीं करते कि जो हमें लेप्टाइंड सेट दिया उसे में हम पूर्ट कर देते हैं हमें लेप्टाइंड सेट में क्या दिया है ए पावर कितनी क्यों मैंनिस आर मल्टिप्लाई बी पावर कितनी पावर कितनी पावर कितनी पी माइनस क्यों तो आप यहां पर सिंपली क्या करें ए की जगा ए की वैली पूट करते हैं बी की जगा बी की वैली पूट करते हैं सी क whole power कितनी आगी? Q-R Q-R आगे multiply by B, तो B की value आपके पास क्या है? A R, power है आपके पास Q-1, और इसकी सबकी whole power जो है, वो कितनी आजेगी? R- P, फिर आगे multiply by आगे देखिए C, तो C की value है, आपके पास capital A capital R, power R minus 1, और whole power P minus Q अब हमने से simplify करना है जो आपने lower classes में पड़ा है अब आपका यहाँ पे sequence का कोई भी rule नहीं डगड़ा है अब हम क्या करेंगे? इससे simplify करना है तो simplify करने के लिए अब यहाँ पे देखो एक term A है और multiply यही आर जो दो term है इनके दोनों की power आपको Q minus R दिया है तो यहाँ पे क्या मैं अलग-अलग इनकी power लिख सकता हूँ? A Q minus R और R power P minus 1 और उसकी again power Q minus R क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ? यह सर यह हमने पीछे जो exercise है उसमें भी हमने जिसर्स किया था अब यह वाला ध्यान दी यहाँ पर मैं अंट्राइन कर दो हूँ? अब अगर आप इसे ध्यान से देखें तो यहाँ पे इसकी आर जो है इसकी जो power P minus 1 है फिर again power कितनी इसकी? Q minus R अब power की power है तो हमने बात की थी कि माल लो आपके पास A कोई बेस है उसकी power है N और again उसकी whole power M आ जाती है तो हम इसे लिख सकते हैं A की power N into M वह जो power हम दोनों को multiply करके single की लिख सकते हैं समझा गया? तो मैं यहीं करने जा रहा हूँ मैं इसे यहाँ पर delete कर रहा हूँ और मैं इसे लिख सकता हूँ ध्यान देद रहा हूँ मैं इसे लिख सकता हूँ R power P minus 1 multiply by Q minus R यहाँ तक सभी विच्चों को समझा गया कि मैंने यह कैसे लिख दिया P minus 1 multiply by Q minus R अंदर power थी, बाहर power थी और मैंने यहाँ दिखता है, यह हमारे पास property होती है यह numbers की, आप power को ऐसे लिख सकते है next आप second part second part में भी दिखो कैसा है A है, A की power कितनी आजेगी R minus P और जो capital R है उसकी power आजेगी Q minus 1 and R minus P और थर्ड में A की power P minus Q और A की power है R minus 1 और again A power P minus Q यहाँ तक अगर किसी को doubt है जितने बच्चे जुड़े हैं आप पूस्सकते हैं हाँ जी, है किसी को doubt? तो नहीं है तो फिर चलते आगे तो यहाँ पर देखें मेरे पास अब क्या क्या आगया? यह देखें एक A यह है एक यह है एक यह है तो अब यह तीनों A जो हैं आपस में multiply करें अगर multiply कर रहे हैं तो इनकी power add कर सकते हैं मैं Q-R प्लस R-P प्लस P-Q क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ? मैंने इनको single base में कनोड़ कर दिया है यह base A यह वरा base यह तीनों multiply कर रहे हैं मैंने single base लिख के इनकी power add कर दी यहाँ तो clear है? यह सर next देखो अब मैं R के मामले में भी ऐसा ही करूँगा R मेरे पास तीन है एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है तो similarly यहाँ पे तीन R है तीनों multiply कर रहे हैं तो मैंने एक single R ले लिया और इनकी जो power है उनको add कर दोगा अब यहाँ पे मैं क्या करने जा रहा हूँ अब ध्यान देना इन दोनों को मैं लिखना चाथा हो ओपर लिखना ना मुझे से पहले पर प्लस दूसरी पर तीसरी मैं क्या कर रहा independence पहले multiply भी कर रहा है दो काम कर रहा है तो पहले P को Q से मट्ट्रे कर दो क्या गजी PQ P को R से मट्ट्रे कर दो माइनस P R और माइनस 1 को Q से कर दो माइनस Q और माइनस 1 को माइनस R से कर दो पलस R आ गए यहां तक समझा है मैंने Multiply वाला जो लिखनी की बज़ाए मैंने को ओपन कर दिया अब नेक्स क्या करूंगा पलस करूंगा और यह जो वाला है यहां पर देखें अन्ट्राइन ने किया है अब इसे मैंने लिखना यहां पर लेकिन इसे लिखने से पहले मैंसे मट्ट्रे करूंगा तो Q और Q को P से मट्ट्रे करेंगे minus qp minus 1 को r से करेंगे minus r minus 1 को minus p से करेंगे तो plus p और थर्ड यह वाला देखें यहां पर भी आसे करेंगे r into p r q minus p plus q तो यहां तक क्या सभी बच्चों को समझा गया यह सर अब हम इसे solve करेंगे आप ध्यान से देखें a की power क्या बचे है क्यों है आपके पास plus का और क्यों minus का यह आपके पास cancel हो गया r minus का r plus cancel minus p plus p तो आपके पास यहां पर क्या बचा 0 similarly आप देखेंगे r की power क्या बचे है p q plus का बचा और p q यहां पर ढूड़े कही minus का होगा यह p q minus का p r minus का है बटा और p r यहां जमा का होगा यह जमा का p r minus q है तो plus q भी होगा last में देखें plus r है तो minus r भी अपको मिलेगा q r plus का है q r minus का यह भी आपको मिलेगा तो अब P plus का है और P minus का आप देखें क्या कोई term उपर बची नहीं बची तो इसकी power भी कितनी 0 और आपको पता है कोई भी term उसकी power 0 को 1 होता है इसका अंसर भी पांद इसका भी अंसर बांद दोने को मट्ले करेंगे तो 1 तो शायद हमने जही प्रूब करना था यहां देखें यह सर कि लेपन साइट जो वो राइट एंसाइट वन अनचीद यहां पर हमारे पास जो राइट एंसाइट है वो वन आ गया है तो तो इसीर सुलेशन